परिचय ठोस अवस्था रसायन को ठोस आबंधन भी कहते हैं रसायनिक आबंध एक आकर्शन बल होता है जो दो कणों, परमानू, अनू, आयन को परस पर संगलगन रखता है जिससे नया ठोस बनता है ये कण ज्यादा स्थाई रूप प्राप्त करने हेतू, परस पर स्थिर विद्युत आकर्शन बल से भी आबंधित होते हैं सोचिए, यदि आप ठोस नहीं होते तो आप कुछ भी नहीं होते तो आईए ठोस अवस्था के बारे में और विस्तार से पढ़ें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे ठोस अवस्था के सामान्य गुण धर्म बताना अक्रिस्टलिय ठोस और क्रिस्टलिय ठोस के बीज विभेद करना क्रिस्टलिय ठोसों को आबंधन बलों के प्रकार के आधार पर वर्गी क्रित करना क्रिस्टल जालक और एकक कोश्ठिका को परिभाशित करना ठोसों का वर्गी करन ठोसों को उनके अव्यवी कणों में उपस्थित क्रम की प्रकृती के आधार पर क्रिस्टलिय या अक्रिस्टलिय में वर्गी कृत किया जा सकता है उसों का वर्गी करण क्रिस्टलिय ठोस विशम दैशिक प्रकृती के होते हैं विभिन दिशाओं में कणों की भिन भिन प्रकृती के कारण प्रकृती में विशम दैशिकता होती है अक्रिस्टलिय ठोस अक्रिस्टलिय ठोसों को उनकी अतिमंद प्रवाह की प्रवृत्ति के कारण आभासी ठोस या अतिशीतित द्रव भी कहा जाता है उदाहरन पुरानी इमारतों की खिड़कियों और दर्वाजों पर जड़े शीशे निरअपवाद रूप से शीश की अपेक्षा अधस्टल में किंचित मोटे पाए जाते हैं यह इसलिए होता है क्यूंकि काच अत्यधिक मंदता से नीचे प्रवाहित होकर अधस्तल भाग को किंचित मोटा कर देता है अक्रिस्टलिय सिलिकन सूर्य के प्रकाश का विद्युत में रूपांतरण करने के लिए उपलब्ध श्रेश्ट तम प्रकाश वोल्टिय पदार्थ है क्रिस्टलिय और अक्रिस्टलिय पदार्थ के बीच विभेद आईए क्रिस्टलिय और अक्रिस्टलिय पदार्थ के बीच कुछ विभेदों पर नजर डालें मूल्यांकन आगे बढ़ने से पहले आईए जाचें कि आपने कितना सीखा है सत्य या असत्य पर क्लिक करें क्रिस्टलिय ठोसों का वर्गी करण क्रिस्टलिय ठोसों को उनमें परिचालित अंतरा आणविक बलों की प्रकृती के आधार पर चार समवर्गों में वर्गी कृत किया जा सकता है ये हैं आणविक, आयनिक, धात्विक और सहसयोजक ठोस अणविक ठोसों का वर्गी करण आणविक ठोसों के अव्यवी कण अणू होते हैं इन्हें निम्नलिखित समवर्गों में और अधिक प्रविभाजित किया गया है धात्विक्ठोस, अध्रवी, ध्रुविय और हाइड्रुजन आबंधित ध्रुवी आन्विक्ठोस यह ठोस मुलायम और विद्युत के अचालक होते हैं यह निम्न गलनांकी होते हैं और सामान्य तह कम्रे के ताप और दाब पर ध्रव अथवा गैसिय अवस्था में होते हैं इन ठोसों में परमानू अथवा अणू दुर्बल परिक्षेपन बलों अथवा लंडन बलों द्वारा बंधे रहते हैं उदाहरन H2, CL2 और I2 दुविय और विक्ठोस पदार्थों के अणू ध्रविय सह सैयोजक आबंधों से बने होते हैं अणू अपेक्षा कृत प्रबल दुवी ध्रुव दुवी ध्रुव अन्योन्य क्रियाओं से एक तूसरे के साथ बंधे रहते हैं यह ठोस मुलायम और वित्युत के अचालक होते हैं इनके गलनांक अध्रुवी आन्विक्ठोसों से अधिक होते हैं उदाहरन HClSO2 ऐड्रोजन आबंधित आन्विक्ठोस ऐसे ठोसों के अनूओं में H और F, O अथवा N पर्मानूओं के मध्य ध्रुवी सह सैयोजक बंध होते हैं यह वित्युत के अचालक होते हैं सामान्य तह यह कमरे के ताप और दाब पर वाश्पशील द्रव अत्वा मुलायम ठोस होते हैं उदाहरन H2O बर्फ आयनिक ठोस आयनिक ठोसों के अव्यवीकन आयन होते हैं ऐसे ठोसों का निर्मान धनायानों और रिनायानों के त्रिविमिय विन्यासों में प्रबल कूलोमी स्थिर विद्युत बलों से बंधने पर होता है यह ठोस कठोर और भंगुर प्रकृति के होते हैं इनके गलनांक और क्वथनांक उच्च होते हैं ये ठोस अवस्था में विद्यूत रोधी होते हैं। ये गलित अवस्था में अथ्वा जल में घोलने पर विद्यूत का संचालन करते हैं। धात्विक्ठोस धातुएं मुक्त एलेक्ट्रोनों के समुद्र से घिरे और उनके द्वारा संगलगमित धनायनों का व्यवस्थित संग्रह हैं. ये एलेक्ट्रोन गतिशील होते हैं और क्रिस्टल में सर्वत्र समरूप से विस्तारित होते हैं. ये मुक्त और गतिशील एलेक्ट्रॉन धातुओं की उच्छ विद्युत और उश्मिय चालकता के लिए उत्तरदाई होते हैं सहसयोजक अथवा नेटवर्क ठोस सहसयोजक बंध, प्रबल और दिशात्मक प्रकृति के होते हैं इसलिए परमानु अपनी स्थितियों पर अति प्रबलता से संगलगन रहते हैं ऐसे ठोस अति कठोर और भंगुर होते हैं इनका गलनांक अत्यंत उच्छ होता है और गलन से पूर्व विघटित भी हो सकते हैं ये विद्युत रोधी होते हैं और विद्युत का संचालन नहीं करते उदाहरण, हीरा, सिलिकॉन, कार्बाइड ग्रफाइट कार्बन परमानू विभिन परतों में व्यवस्थित होते हैं और प्रत्येक पर्मानु उसी परत के तीन निकट वर्ती पर्मानुओं से सह संयोजक बंधन में होता है जो की एक दूसरे के ऊपर सरक सकते हैं यह ग्रैफाइट को मुलायम ठोस और उत्तम ठोस चिकनाई बनाते हैं मूल्यांकन आईए आगे बढ़ने से पहले ये जांच लें कि आपने कितना सीखा सही शब्द का चुनाव करके रिक्त स्थान की पूर्ती करें क्रिस्टल जालक और एक अक कोश्ठिका अतह दिक्स्थान में बिंदूओं की नियमित त्रिविमी अव्यवस्था को क्रिस्टल जालक कहते हैं एक अक कोश्ठिका क्रिस्टल जालक लगुतम है इसे जब विभिन दिशाओं में पुनरा वृत्त किया जाता है तो पून जालक की उत्पत्ती होती है प्रत्येक एकक कोश्ठिका के अभिलक्षनिक गुण निम्न है एक उसके तीनों किनारों की विमाओं A, B और C के द्वारा जोकी परस पर लंबवत हो भी सकते हैं अथ्वा नहीं भी दो किनारों कोरों के मध्ध कोण Alpha, B और C के मध्ध, β, A और C के मध्ध, और γामा, A और B के मध्ध के द्वारा इस प्रकार एकक कोश्ठिका छे पैरामीटरों A, B, C, Alpha, बीटा और गामा द्वारा अभिलक्षनित होती है दे एवं केंद्रित एकक कोश्ठिका एकक कोश्ठिका को विस्त्रित रूप से दो समवर्गों में बांटा जा सकता है आध्य एवं केंद्रित एकक कोश्ठिका क आध्य एकक कोश्ठिका जब अव्यवीकन एकक कोश्ठिका के केवल कोनों पर उपस्थित हों तो उसे आध्य एकक कोश्ठिका कहा जाता है ख, केंद्रत एकक कोष्ठिका, जब एकक कोष्ठिका में एक अथिक अव्यवी कण, कोनों के अतरिक्त अन्य स्थितियों पर भी उपस्थित होते हैं, तो उसे केंद्रत परकी होती हैं अंतह केंद्रत एकक कोष्ठिका, ऐसी एकक कोष्ठिका में एक अव्यवी कन, परमानू, अनू, अथ्वा आयन, कोनों में उपस्थित कनों के अतिरिक्त उसके अंतह केंद्र में होता है फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका, ऐसी एकक कोष्ठिका में कोनों पर उपस्थित अव्यवी कणों के अतिरिक्त, एक अव्यवी कण प्रत्येक फलक के केंद्र पर भी होता है अंत्य केंद्रित एककोष्ठिका ऐसी एककोष्ठिका में कोनों पर उपस्थित अव्यवीकणों के अतरिक्त एक अव्यवीकण किन्हीं दो विप्रीत फलकों के केंद्र में पाया जाता है आप जानते हैं साथ ही धनिय जालक संग्रचना अधनिय संग्रचना की तुलना में फिसलन का ज्यादा अवसर उपलब्ध कराती है क्योंकि उनकी समरूपता विभिन दिशाओं में घनिष्ठता से संबध परतें उपलब्ध कराती है फलक केंद्रित धनिय, FCC, एकक कोष्टिका, अंतह केंद्रित धनिय, BCC, एकक कोष्टिका की तुलना में ज्यादा भार पढ़ने पर तूटने से पहले ही विक्रित हो जाती है BCC जालक यत्यपी घनिय, घनिष्ठता से संबध नहीं होते और मजबूत धातु बनाते हैं अलफा आइरन और टंग्स्टन बी सीसी रूप होते हैं, FCC जालक धनिय और घनिष्ठता से संबध भी होते हैं और ज्यादा भंगुर पदार्थ बनाते हैं गामा, आइरन, चांदी, सोना और लेड में FCC संगरचना होती है अंतिता, HCP जालक घनिष्ठता से संबध होते हैं, लेकिन घनिय नहीं होते HCP धातुएं जैसे कोबाल्ट और जिंक उतनी भंगुर नहीं होती जितनी FCC धातुएं होती हैं सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेट में दोहराएं ठोसों का द्रव्यमान, आयतन और आकार निश्चित होता है अक्रिस्टलिय ठोसों के अव्यवी कणों की व्यवस्था केवल लगु परासी होती है जिसके परिणाम स्वरूब ये अतिशीती द्रवों के समान व्यवहार करते है क्रिस्टलिय ठोसों के अव्यवी कणों की व्यवस्था दीर्ग परासी होती है उनके अव्यवी कणों के मध्य, अन्योन्यक्रिया की प्रकृती के आधार पर इन्हें आणविक, आयनिक, धात्विक और सहसंयोजक ठोस नामक चार समवर्गों में विभाजित किया जा सकता है क्रिस्टलिय ठोसों में अव्यवी कण नियमित क्रम में व्यवस्थित होते हैं जो पूरे क्रिस्टल में विस्तारित होते हैं झाल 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 झाल